हेलो गाइस, शिवरात्रि के व्रत के लिए आज मैं आपके लिए ना बहुत ही टेस्टी सी एक रेसिपी लेकर आई हूँ। मेरी तो ये one of the favourite recipe है व्रत में खाई जाने वाली। तो फ्रेंड्स आइए रेसिपी को शुरू करते हैं और बनाते हैं sabudana vada, जिसके लिए ले लिया है मैंने साबूदाना। तो sabudana vada जब भी बनाए ना फ्रेंड्स, सबसे पहले हमारा काम होना चाहिए साबूदाने को अच्छे से वॉश करना। उसमें जितना भी एक्स्ट्रा स्टार्च है ना, हमें उसे वॉश करके निकाल देना है। तो इस तरह से आप डायरेक्ट टैप के नीचे इसे बढ़िया से ना वॉश कर लें। जितने अच्छे से ये वॉश होगा उतना ही बढ़िया आपका sabudana vada जो है या बने, बनेगा। या sabudana khichdi अगर आप बनाएं ना तब भी इसी तरह से साबूदाने को पहले अच्छे से वॉश कर लें। साबूदाने का बढ़िया से वॉश होना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए यहाँ मैं अपने हाथों से ना रब करते हुए इसे अच्छे से बढ़िया से वॉश कर रही हूँ। sabudana vada मेरा बहुत फेवरेट है और ये रेसिपी मैंने बहुत बार ट्राई की है। तो एक बार आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये जो रेसिपी है ये कैसी लगी। तो देखिए जब तक इसके ऊपर ये वाइट पानी रहेगा ना तब तक हम इसे अच्छे से इसी तरह से वॉश करते रहेंगे। तो अब वॉश करते करते आप देखिए इसके ऊपर का पानी ना एकदम बढ़िया ट्रांसपेरेंट हो गया है, यानी कि हमारा जो साबूदाना है अच्छे से वॉश हो गया है, इसका स्टार्च निकल गया है। अब क्या करना है, इसे या तो आप ओवरनाइट भिगोकर छोड़ दें या चार से पाँच घंटे के लिए ना इसी तरह से भिगोकर छोड़ दें। लेकिन अब इसे भिगोना कैसा है वो भी मैं आपको बताती हूँ। उसके लिए मैंने साबूदाने के एक्स्ट्रा पानी को निकाल दिया है और अब मैंने एक कप साबूदाना लिया था तो उसमें मैं एक कप ही इस तरह से पानी ऐड कर दूंगी। तो फ्रेंड्स ये आपको ध्यान रखना है कि पानी इसमें बहुत ज़्यादा ना ऐड करके भिगोएं, बहुत ज़्यादा ऐड कर देंगे तो ये बहुत ज़्यादा ना स्टार्ची हो जाएगा। और अब देखिए साबूदाना हमारा बढ़िया से फूल गया है। ये पाँच घंटे के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। अगर ओवरनाइट रख देंगे ना तो और बढ़िया हो जाता है, लेकिन मैंने इसे पाँच घंटे के लिए भिगोया था और देखिए एकदम परफेक्ट हमारा साबूदाना जो है वो भीग गया है। अब बनाना है sabudana vada. तो अब मैं क्या करूँगी ना, इस तरह से एक छन्नी ले लूँगी और इसमें से जितना भी एक्स्ट्रा पानी है उसे निकाल दूंगी, क्योंकि हमें इसके ऊपर ना पानी नहीं चाहिए। तो आप क्या करें, इसे स्ट्रेन करके ना इस तरह से दस से पंद्रह मिनट के लिए या आधे घंटे के लिए छोड़ दें। उससे क्या होगा, जितना एक्स्ट्रा पानी होगा वो अच्छे से स्ट्रेन हो जाएगा। आधे घंटे के लिए मैं इसे इसी तरह से ना छोड़ दूंगी। आधे घंटे के बाद फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे साबूदाना इस तरह से एक कप में ले लिया है। मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में साबूदाना भिगोया था ताकि मैं उससे और भी चीज़ें बना सकूँ, जैसे कि sabudana khichdi. तो मैंने यहाँ पे एक कप साबूदाना इसमें भीगा हुआ लिया है। भीगने के बाद ना साबूदाना फूल जाता है। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पिसी हुई मूंगफली। मूंगफली का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। आप साबुत भी ऐड कर सकते हैं, पिसी हुई ऐड कर सकते हैं, लेकिन ऐड ज़रूर करें फ्रेंड्स। मूंगफली से ना इसके स्वाद में चार चांद लग जाता है। तो मूंगफली से और क्या होता है ना, इसमें जो भी एक्स्ट्रा स्टार्च या एक्स्ट्रा पानी रहेगा, मॉइस्चर रहेगा, उसको भी जो मूंगफली है ना वो अब्जॉर्ब कर लेती है। तो देखिए यहाँ पे ना मैं इसे अच्छे से इस तरह से ना मिक्स कर लिया है मूंगफली के साथ। अब मैं यहाँ पे ले लूँगी आलू।
तो बॉयल्ड आलू हैं इस तरह से, इस साइज़ के मैंने लिए हैं, मीडियम साइज़ के, उसे मैं ग्रेट ग्रेट करके ना इसमें ऐड कर दूंगी। तो इस तरह से ना ग्रेट करके हमें सारे आलू को ऐड कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एक कप भीगा हुआ साबूदाना लिया था और उसी के साथ मैं यहाँ पे दो से तीन आलू जो है ना इसमें ग्रेट करके ऐड करूँगी। sabudana vada खाने में बहुत टेस्टी लगता है, ये फिलिंग भी बहुत होता है। जब व्रत हम करते हैं तो भूख बहुत ज़्यादा लगती है, तो इस तरह की अगर आप कोई रेसिपी बना लेना तो आपका पेट जो है वो ज़्यादा देर तक भरा रहेगा। तो देखिए अब मैंने यहाँ पे आलू ग्रेट कर लिए हैं, इसमें ऐड कर देते हैं हरी मिर्च। हरी मिर्च का फ्लेवर बहुत अच्छा जाता है इसमें, ज़रूर ऐड करें। अगर बच्चों के लिए बना रहे हों तो फ्रेंड्स आप मिर्च स्किप कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें जाएगा जीरा। जीरे का जो फ्लेवर है ना वो sabudana vada में बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, ज़रूर ऐड करें, स्किप ना करें। तो मैंने यहाँ पे एक टीस्पून जो है वो ज़ीरा ऐड कर दिया है और इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर दूंगी सेंधा नमक। तो नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने एक टीस्पून जो है वो सेंधा नमक ऐड किया है फ्रेंड्स। सेंधा नमक थोड़ा सा ज़्यादा ऐड किया जाता है तो मैंने उसी हिसाब से यहाँ पे नमक ऐड किया है। अब क्या करना है, इन सब चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेना है और उसके बाद इसकी टिक्कियाँ बना करके इसे फ्राई कर लेना है। तो अच्छे से हमें अपने हाथों से ना इसे मैश करना है ताकि ये जो भीगा हुआ साबूदाना है ना ये भी बढ़िया से इसके साथ मैश हो जाए। तो इसी तरह से अपने हाथों से मसलते हुए ना हमें इसे मैश कर लेना है। बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बनती है, बहुत ही फटाफट बन जाती है। आपके पास उबले हुए आलू होने चाहिए और भीगा हुआ साबूदाना होना चाहिए, तो आप ये रेसिपी ना फटाफट से बना करके रेडी कर सकते हैं। आप ऐसा कर सकते हैं कि साबूदाने को ओवरनाइट भिगो दें, फिर सुबह उठ के इसके पानी को स्ट्रेन कर दें और जब आपको टिक्की बनानी है, वड़ा बनाना है, तब आप उसका यूज़ कर लें। और देखिए यहाँ पे एकदम परफेक्ट डो डो वाली कंसिस्टेंसी में मैंने यहाँ पे आलू और साबूदाने को कर लिया है। ना ये ज़्यादा लूज़ है ना ज़्यादा टाइट है, एकदम परफेक्ट है। अब थोड़ा थोड़ा सा मिक्सचर अपने हाथों में इस तरह से रोल करके हम इसकी टिक्कियाँ निकाल लेंगे और वड़ा हमारा रेडी हो जाएगा। तो देखिए इसमें आलू की जो कंसिस्टेंसी है वो भी एकदम परफेक्ट है और जो हमने साबूदाना लिया है उसकी कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है। तो इसी कंसिस्टेंसी में ना हमें दोनों चीज़ें ऐड करनी है। अगर साबूदाना ज़्यादा हो जाएगा ना तो ये बहुत ज़्यादा ऑयल पीता है, तो इस इसीलिए ना आप साबूदाना और आलू की कंसिस्टेंसी ना एकदम परफेक्ट रखें। और इस तरह से ना मैं टिक्कियाँ बना करके रेडी कर लूँगी, उसके बाद इन्हें फ्राई करूँगी और इन्हें इंजॉय करूँगी। तो फ्रेंड्स एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं आपको मेरी ये जो रेसिपी है ये कैसी लगी। अगर मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले।
ऑयल यहाँ पे मैंने कढ़ाई में रख दिया है गर्म होने के लिए। तो ऑयल का टेम्परेचर देखिए ना ज़्यादा गर्म होना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा होना चाहिए। मीडियम हॉट ऑयल में हम हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो पहले मैं एक डाल के देखूँगी कि ये बिखरे ना। और देखिए एकदम परफेक्ट, ये बिल्कुल नहीं बिखरी है, ना ये ज़्यादा ऑयल पिएगी, एकदम परफेक्ट हमारा जो sabudana vada है ना वो बन करके रेडी होगा। अगर आपने इसमें साबूदाने की क्वांटिटी ज़्यादा ऐड कर दी होती है, साबूदाने में थोड़ा सा भी मॉइस्चर ज़्यादा रह गया होता तो ये बहुत ज़्यादा ऑयल पीता है, जो खाने में अच्छा नहीं लगता है फ्रेंड्स। तो इसलिए ना हमें साबूदाने के एक्स्ट्रा पानी को अच्छे से निकाल देना है। उसमें मूंगफली भी ऐड करें, पीस के ऐड करें, मूंगफली एक्स्ट्रा मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेगी और बहुत ज़्यादा इसमें मसाले तो ऐड किए जाते ही नहीं हैं। और देखिए बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक मैं इसे फ्राई कर लूँगी। जब तक इसमें अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए ना तब तक मुझे इसे फ्राई करना है। और ये देखिए हमारा एक sabudana vada बन करके रेडी हो गया है। तो अब बाकी sabudana vada भी मैं इसमें फ्राई कर लूँगी। तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं एक एक करके ही फ्राई करूँ फ्रेंड्स, क्योंकि ये कई बार आपस में चिपक जाते हैं ना तो बहुत दिक्कत होती है। तो इस तरह से ना पहले आप एक को अच्छे से फ्राई कर ले, उसके बाद दूसरा इसमें ऐड करें। एक साथ दो दो ऐड ना करें, एक बढ़िया सिर्फ हल्का सा फ्राई हो जाए उसके बाद दूसरा ऐड करेंगे ना तो ये चिपकेंगे नहीं साथ में। और बहुत ज़्यादा टिक्कियाँ एक साथ फ्राई ना करें, अदरवाइज़ क्या होगा ये आपस में चिपक जाएंगी और बस फिर बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए एक ऐड करें, एक हल्की सी सिक जाए उसके बाद दूसरी ऐड करें, दूसरी हल्की सी सिक जाए फिर तीसरी ऐड करें। इस तरह से फ्राई करेंगे ना तो ये फटेंगी नहीं और बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएंगी, बढ़िया गोल्डन कलर में आ जाएगा। तो लीजिए हमारा sabudana vada बन करके रेडी हो गया है। तो मैं इसे सर्व करने वाली हूँ ग्रीन चटनी के साथ। आप अपनी पसंद की किसी भी चटनी के साथ इसे सर्व कर दे। फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो please like share subscribe comment करना बिल्कुल ना भूलें। एक मैं आपको तोड़ के यहाँ पे ज़रूर दिखाऊंगी कितनी बढ़िया हमारी टिक्की जो है ना या वड़ा जो है वो बना है। देखिए एकदम परफेक्ट, आलू साबूदाना एकदम परफेक्ट है, बहुत ही बढ़िया एकदम क्रिस्पी हमारी ये sabudana vada बना है। तो फ्रेंड्स फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.